Hello friends, welcome to my channel Kanchan home kitchen में आपका स्वागत है। तो आज की रेसिपी हमारी है कानपुर की फेमस धनिया आलू चाट। तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं धनिया आलू चाट और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी सी है, झटपट बनने वाली। पाँच मिनट में आप किसी भी टाइम आप इसे बना करके खा सकते हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन की घंटी उसे प्रेस करना नहीं भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी सी है और सर्दियों के सीज़न में हमेशा कुछ चटपटा खाने का मन करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसके लिए तो देखिए यहाँ पर हमने बॉयल्ड आलू ले लिए हैं और ये हरा धनिया ले लिया है, दही है, नमक है, पिसा लाल मिर्च है, काली मिर्च है, अदरक है, हरी मिर्च है। ये सारी सामग्री देखिए थोड़ी सी सामग्री है, इसमें मसालों का यूज नहीं है। तो चलिए इसे हम लोग बनाते हैं। आप देखिए फ्रेंड्स ऐसा है कि सब आलू जो है बॉयल करने के बाद उसे ठंडा होने दीजिए। इसके बाद आप धनिया, ढेर सारा धनिया इसमें ले लीजिए। तो देखिए हमने ये धनिया का एक बंच लिया है। अब इसको कट करके हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। देखिए इसके बाद हम डालेंगे दही। आप दही जितना डालना चाहें डाल सकते हैं। तो खट्टी दही थी तो हमने केवल दो से तीन चम्मच डाला, आप चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं। आप कितना तीखा खाते हैं उसके अकॉर्डिंग जो है आप हरी मिर्च लीजिए। हमने यहाँ पर देखिए चार से पाँच हरी मिर्च ली है और यहाँ पर जो है हम आधा इंच टुकड़ा अदरक का ले लेंगे। इसके बाद देखिए इसमें हम स्वादानुसार नमक को ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा नमक डालिएगा, थोड़ा हम आलू फ्राई करते वक्त डालेंगे। और देखिए इसमें आप चाहें तो पानी ऐड कीजिए या तो आप वैसे ही पीस लीजिए, लेकिन हम इसमें हमने एक से डेढ़ चम्मच पानी का यूज किया है। आप चाहें तो पानी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने उबले आलू हमारे हैं। अब इसको हम छोटे-छोटे भाग कट कर लेते हैं। वैसे अगर आपके पास राउंड शेप में छोटे-छोटे जो आलू होते हैं ना, अगर वो आपके पास हैं तब तो और भी बेस्ट है। तो इस तरीके से आप सारे आलू इस मीडियम साइज़ में ऐसे कट कर लीजिएगा बड़े-बड़े टुकड़ों में, जिससे कि आपको खाने में आसानी हो। तो हमने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। अब इसमें हमने थोड़ा सा घी का यूज किया है, वो आधा चम्मच सौंफ लिया है, आधा चम्मच जीरा लिया है और थोड़ी सी वन पिंच हमने जो है मेथी दाना लिया है। जब ये सारे चटक जाएं तो इसमें हम डाल देंगे आलू। आलू को हम अच्छी तरीके से ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए इसमें हम दो से तीन मिनट लगा है, आलू हमारा अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हम वन दो से ढाई मिनट तक हमने आलू को फ्राई किया है और इसमें हमने थोड़ा सा नमक का यूज किया है। जैसे कि हमने कहा था कि हमने धनिया पीसते वक्त कि उसमें थोड़ा सा हमने ऐड किया था नमक, इसमें हम आलू फ्राई करते वक्त भी हम इसमें थोड़ा सा नमक का यूज किए हैं और इसे फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड देखिए, अगर आपको हमारी recipe अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए हमने जो धनिया पीस के रखा था उसको इसमें हम डाल देंगे और हम मीडियम फ्लेम पर इसको अब भुनेंगे। इसको भी हम एक से दो मिनट तक अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। देखिए कितना कलर इसका प्यारा सा आया है, ग्रीन ग्रीन ग्रीन। और ये जब अच्छी तरीके से देखिए ये भून जाए ना, तो एक से एक से डेढ़ मिनट तक इसमें भूनते हुए फ्रेंड समय लगा है। अब देखिए हमारा ये भून करके तैयार है। अब इसे हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, जब हमारा ये अच्छी तरीके एक डेढ़ मिनट हो जाए ना, इसके बाद गैस के फ्लेम को आप बंद कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने अब गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो देखिए हमने सर्व किया है। अब गर्मा गर्म आलू धनिया चाट आप खाइए और बताइए कैसा बना है। एक बार इसका टेस्ट लीजिए, हमें तो बहुत अच्छा लगता है। आप एक, एक बार इसे ट्राई कीजिए। अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.